हारुफिक्स वान प्लास सेवन केमरा नोट फ्लिपिंग प्रॉब्लम नंस्कार दोस्तों सवागर है अब सभी काति किराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है वान प्लास के इस केमरा प्रॉब्लम को करते हैं ठीक है जब आप कैमरा को ओपन करते हैं तो यहां पर जो फ्लिप का ऑप्शन है ठीक है साइट में लेवन साइट बोटम पर तो कैमरा जो है फ्लिप नहीं हो पाते हैं ठीक है कैमरा जो है वह फ्लिप नहीं हो पाते हैं जब हम कैमरा को फ्लिप करने की कोशिश करत तो इस तरीके कर दोस्तों प्रॉब्लम यहां पे होते हैं तो अगर दोस्तों आपके जो वानप्लास है उस मोबाइल पी भी आपका जो केमरा है फ्रांट पे बेक फे जह जो है स्टाक हो चुका है फ्लिप नहीं हो रहा है तो आप इस वीडियो को देखे मैं आपको इंक मिल जाएगा चले दोस्तों वीडियो शुरू करते तो दोस्तों यहां पर जो फ्लिप्ट का क्यमरा प्रॉब्लम आ रहा है उसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले मोबाइल को रिश्टार्ट करके चेक कीजिए रिश्टार्ट कीजिए रिसेंट बटन पर क्लिक कीजि और आपको दोस्तों यहां पर स्क्रॉल डाउन करना है ठीक है तो स्क्रॉल डाउन करते हुए दोस्तों आप नीचे में आए नीचे में आपको एपस नोडिफिक्शन पर जाना है उसके बाद सी ओल एपस एंड यहां पर आपको फाइन आउट करना है केमरा केमरा पर जाके इस्टोरेज पर क्लिक करें क्लियर डेटड़ पर क्लिक करके OK कर दे जिसी OK करेगा आपको बेख करना है make sure सारे permission इनेबल रहे ठीक है और उसके बाद मोबाइल को restart करते हुए कैमरा को ओपिन करें और चेक करके देखें प्राब्लम सॉल्फ हो चुका होगा अगर प्राब्लम सॉल्फ हो जाता है तो अच्छी वाद है अगर नहीं होते तो मोबाइल को सेफ मॉड पे रिबूट करें उसके लिए पाउर बॉटन को प्रेस एन हॉल करके रखना है पाउर अब पर आभी आपको परण दर्म खांओ आए तो आप जाएक ये आपने प्राब्लम को सॉल्फ लेकिन यहां है दोस्तों मान लीजह बैएनी एनी चांस बिल्कुल प्रॉब्लम सॉल्फ यह नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है तो दोस्तों आप यहाँ पे कोई केमरा एब इंस्टॉल कर सकते हैं ठाट पर्टी अफ्लिकेशन उसको यूज करके देखे अच्छे से काम करेगा लेकिन दोस्तों आपको जो ही ठाट प देटा पर टेब करें मोबाइल पास्वोड भर दे और मोबाइल को फेक्ट्यूरी डेटा रिसेट कर दीजिए उसके बाद जाके सॉल्फ हो जाएगा आपका प्रॉब्लम तो इस प्रकार से दोस्तों केमरा नोट फ्लिपिंग का जो इश्यू है वह आफिक्स कर सकते हैं आ आफिक्स कर सकते हैं